नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों, मार्केट में कुछ ऐसी र्यूमर निकल के आ रही हैं कि टी वी एस अपाचे जो है वो 125 सीसी में आने वाली है। तो दोस्तों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग हमें थिंग्स देखने को मिल रही है कि जनरली कंपनियाँ जो है अपने स्मॉल सीसी से बिग सीसी सेगमेंट की तरफ बढ़ती हैं और उसी नाम को यूज करती हैं। जैसे कि पैशन के लिए हुआ था, स्प्लेंडर के लिए भी हुआ है, क्योंकि पहले स्प्लेंडर 100 सीसी में आती थी, उसके बाद में उसको सुपर स्प्लेंडर के नाम से 125 सीसी में कर दिया गया। उस तरह से आप देखोगे कि जो सीसी है वो बढ़ती है और उस ब्रांड यानी कोई भी ब्रांड जो पॉपुलर हो जाती है उसके नाम से कई सीरीजें यानी कि उसी नाम को यूज करते हुए उसी के इंजन में बदलाव करते हुए हमें गाड़ियाँ देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, जिस तरह तरह से कि सी बी साइन के बाद में एस पी वन ट्वेंटी फाइव निकल के आई थी और उसकी सक्सेस स्टोरी लिखी जा रही है, और जिस तरह से टी वी एस ने अपनी रेडियन निकाली थी और उसके बाद में जो मोस्ट पॉपुलर बाइक आज की डेट में है टी वी एस राइडर निकाली है, तो उससे हमें मार्केट ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो उसमें कहीं ना कहीं T V S Apache one twenty five हमें देखने को मिल सकती है और हो सकता है कि आपको 2023 में T V S Apache one twenty five C C में देखने को मिले, क्योंकि T V S Apache Apache जो सीरीज़ है टी वी एस की फ्लैगशिप सीरीज़ है, यानी कि इसमें आपको कई सीसी की बाइक्स हमें देखने को मिल जाएंगी और जो स्टार्टिंग होती है वो आपका 150 से ऊपर की बाइकों से ही होती है। तो 125 सीसी में आपको अपाचे देखने को मिल सकती है। कंपनी को अपाचे 125 सीसी बनाने में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करना पड़ेगा। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो इंजन की है और कंपनी के पास में ऑलरेडी एफ आई टेक्नोलॉजी का इंजन 125 सीसी का है जो कि कंपनी टी वी एस राइडर में दे रही है। अभी तक अपाचे का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो सेमी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। तो जो आने वाला न्यू अपडेटेड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उस वो भी आपको न्यू अपाचे 125 सीसी में देखने को मिल सकता है, क्योंकि अपाचे सीरीज का ऑलरेडी मार्केट में नाम है तो कंपनी भी चाहेगी कि उसी नाम को भुलाते हुए अपनी मार्केट में पकड़ जो है वो मजबूत करे, क्योंकि कहीं ना कहीं 125 सीसी सेगमेंट का जो बाइक्स का मार्केट है उसमें ज़बरदस्त कंपटीशन देखने को मिल रहा है। जहाँ तक 100 सीसी की बाइक्स हैं वहाँ पर आप देखोगे कि स्प्लेंडर प्लस जो है बाजी मार के ले जा रही है, लेकिन 125 सीसी की मार्केट में आप देखोगे कि अभी भी जो एस पी वन ट्वेंटी फाइव आपका हो गया, सी बी साइन सीरीज होंडा की है, वो अभी अच्छी टक्कर दे रही है। तो दोस्तों, ये कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी कि अपाचे भी आपको 125 सीसी में देखने को मिल जाए।
यदि अपाचे 125 सीसी में मिलेगी तो ज़ाहिर सी बात है कि आपका जो कंसर्न रहता है राइडर में, जो बिल्ड क्वालिटी का कंसर्न रहता है, वो आपका दूर हो जाएगा। यानी कि बिल्ड क्वालिटी के मामले में अपाचे 125 सीसी जी बहुत ही अच्छे निकल के आने वाली है, क्योंकि इसकी लाइन वगैरह सब सेटअप है। तो जहाँ तक हम बात करेंगे, यदि 125 सीसी में आती भी है तो इसके जो एग्जिस्टिंग मॉडल में ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिलेगा। जो चेंज होगा वो इंजन का होगा और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का होगा। यानी कि जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी अभी पेंडिंग है टीवीएस की तरफ से, तो वो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में TVS Apache 125 सीरीज में आ सकती है। दोस्तों, जहाँ तक बात है कि हम अभी कह रहे थे कि राइडर जो है वो अपडेटेड वर्जन आएगा, एडवांस वर्जन आएगा, तो हो सकता है कंपनी टीवीएस राइडर को ऐसे ही रहने दे, उससे छेड़छाड़ ना करे और जो अपडेटेड वर्जन है उसको अपाचे 125 के रूप में मार्केट में उतारे, जिससे कि 125 सीसी में टीवीएस की जो बादशाहत है वो एकदम से निकल के आ जाए और 125 सीसी के मार्केट को अच्छी तरह से पकड़ बना ले। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.